Good evening friends, मैं Dr. Sahit Joshi, मैं आप सभी लोगों के साथ शेयर करता हूँ various health related problems और health tips को discuss, आज मैं आप से बात करूँगा PCOS, जिसको PCOD के नाम से भी जाना जाता है, polycystic ovelian syndrome के बारे में मैं आप से discuss करूँगा, ये एक ऐसा problem है जिससे अधिकतर सभी महिलाईं, हर दूसरी महिला इस बिमारी से पेड़ित है, पहले तो 35 प्लस एज की औरतों को ये problem होता था, लेकिन आज कल मैं इसके cases देख रहा हूँ कि ये 19-20 साल से इसका problem शुरू होने लग जाता है, और लगबग एक ऐसा problem है जिसका modern medicine में, alopathic medicines में कोई treatment नहीं है, PCOS और PCOD के बारे में क्या आखरी ये क्या चीज़ है, ये एक ऐसी बिमारी है, जो औरतों में hormonal imbalance की वज़े से होती है, जनरली PCOS, polycystic ovarian syndrome, एक major health concern बन चुका है women's की life में, PCOS से जनरली होता क्या है कि, आपकी जो ovary होती है, ovary में छोटी छोटी सी गाठे टाइप के बनने लग जाती है, छोटी छोटी सी गाठे आपकी एक ovary में या दोनों ovary में ऐसी गाठे जिसी बन सकती है, कुछ कुछ cases में ovaries में swelling आने लग जाती है, और इसी के कारण से ovary से जो hormone प्रेडियोस होते हैं, जिसको हम estrogen hormone बोलते हैं और endrogen hormone बोलते हैं, इन में multiple changes आने लग जाते हैं, उचे नीचे इनके hormones के level होने लग जाते हैं, और इसी के कारण से patient के सरीर में, पेशियोस के patients के सरीर में अधिकतर बहुत अधिक symptoms पैदा होने लग जाते हैं, patient के शरीर में insulin के प्रती resistance पैदा होने लग जाता है, और insulin के resistance के कारण blood में जो sugar होता है, वो पूरा purify नहीं हो पाता है, बोडी में sugar purify नहीं हो पाता है, जिसके कारण type 2 diabetes हो जाती है, patient को sugar हो जाता है, कुछ-कुछ patients के neck region में lines पढ़ने लग जाती है, काली रंग की lines neck region में देखने को मिलती है, यह generally sugar के up-down होने की वज़े से, sugar के levels up-down होने की वज़े से होता है, चलिए अब बात करते हैं PCOS और PCOD के causes की, कि क्या इनके causes होते हैं, generally PCOS और PCOD के अभी तक्ता medical science को completely इसके बारे में पता नहीं है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि यह बहुती complex interaction होता है, genetic, environmental और heredity और lifestyle factors से मिलता जुलता परशानी होता है, PCOS generally एक result है आपकी, अगर आप खान पीन पे ध्यान नहीं देते हैं, अगर आप अपने lifestyle पे ध्यान नहीं देते हैं, जैसे सुबह टाइम से उठते नहीं हैं, खाने पीने में ध्यान नहीं देते हैं, तो इसी के कारण PCOS और PCOD का problem होता है, PCOS के symptoms के बारे में कि अगर आपको PCOS का problem है, तो आपको क्या-क्या लक्षन देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि generally 70% महिलाओं को तो अभी तक इसके बारे में पता ही नहीं है, जनरली ऐसे symptoms महिलाओं के शरीर में होते हैं, लेकिन उनको पता नहीं होता है कि ये किस कारण वर्स होते हैं, तो चलिए बात करते हैं PCOS के लक्षनों के बारे में, सबसे पहले तो आपको irregular menses होने लग जाएंगे, आपा जाता है, तो एकने भी एक बहुत बड़ा कॉज है, आपके face region पे, आपके armpits में, आपके हातों में, पैरों में extra hair की growth होने लग जाएंगे, मतलब बाल उसमें बहुत intensity से बढ़ने लग जाएंगे, और साथी साथ में आपको facial region में दाड़ी जैसी आने लग जाएंगे, facial hairs grow होने लग जाएंगे, आपको hair fall का problem हो सकता है, hair fall आपको PCOS में होता है, हाती साथ में जो hair की density होती है, वो पतली होने लग जाती है, थिन होने लग जाते हैं hair साब के, आप weight gain कर सकते हैं, अच्छी quantity में आपका वजन बढ़ सकता है, आपका tummy आ सकता है, और uterus ठिक होने की वज़े से, जनरली irregular menses का problem बहुत अधिक देखने को PCOS के cases में मिलता है, चलिए अब बात करते हैं, अगर आपको PCOS का problem है, तो इसके लिए क्या treatment आपको लेना चाहिए, मैं डॉक्टर जोशी आपको ये बोलूँगा कि PCOS के अगर आपको परशानी हैं, तो आप इसके लिए homeopathic treatment लीज़े, homeopathic treatment में, अगर आप specific homeopathic में PCOS का treatment लेते हैं, तो naturally और permanently बिना surgery के आपका PCOS का problem absolutely 100% ठीक होता है, अगर आपको मेरे द्वारा बताईगी, ये PCOS, PCOD पर जानकारी पसंद आई होगी, अगर आपको मेरे बताईगी, जानकारी पसंद आती है, तो आप प्लीस मेरे चानल को like, share, subscribe ज़रूर कीजिए, और साथी साथ में अपने friends, family members, office staff, सभी को मेरे इस YouTube चैनल के बारे में बता अगर आपके कुछ भी डाउट्स होते हैं, तो आप मुझे वाट्साप के जरीए आप मेरे से जोड सकते हैं, धन्यबाद दोस्तों, आपका दिन शोब हो, जै हैनी मैन, जै होमियोबती